चलिए इस आज के इस वीडियो में आज हम practice set 1.1 linear equation in two variable, इससे पहले के वीडियो में हमने देखे थे कि साइमल्टेनियस इक्वेशन को किस तरीके से सॉल्व किया जाता है, तो सॉल्व एग्जांपल्स थे। अब आज हम एक्सरसाइज के क्वेश्चन देख रहे हैं। यहाँ पर जो है कि एक्टिविटी दी गई है और आपके क्वेश्चन पेपर में दो क्वेश्चन एक्टिविटीज़ के ऊपर आते हैं, question number two and question number three, जो कि दो नंबर के लिए और तीन नंबर के लिए होते हैं। तो ये एक एक्टिविटी दी गई, इस एक्टिविटी को अपने को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर देखिए five x plus three y is equal to nine and two x minus three y is equal to twelve. इसको हम इक्वेशन नंबर वन देंगे, इसको इक्वेशन नंबर टू देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर प्लस थ्री वाई है और दूसरी इक्वेशन में माइनस थ्री वाई है, तो इन दोनों का हम एडिशन कर देंगे, plus three y minus three y cancel हो जाएगा। तो हम लिख लेंगे five x plus three y is equal to nine and two x minus three y is equal to twelve. तो ये plus three y minus three y cancel हो गया। अब देखिए five x plus two x हो जाएगा सेवन एक्स और नाइन प्लस ट्वेल्व ये हो जाएगा ट्वेंटी वन। चलिए अगली स्टेप स्टेप में आप देखेंगे तो यहाँ पर जो सेवन है इधर आ जाएगा राइट हैंड साइड में, तो वो ट्वेंटी वन के अपॉन में आ जाएगा seven. Then x is equal to seven one ज़ा सेवन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। तो x का वैल्यू आपको मिल गया थ्री। चलिए अब ये जो x का वैल्यू थ्री मिल गया इक्वेशन नंबर वन के अंदर रखेंगे। इक्वेशन नंबर वन देखिए, अपनी इक्वेशन नंबर वन है x plus three y is equal to nine. इस इक्वेशन में x की जगह पर थ्री रखना है, तो five into three plus three y is equal to nine, five into three मतलब fifteen, then three y is equal to nine minus fifteen, यहाँ पर फिफ्टीन इधर आ गया इक्वल टू साइन के राइट हैंड साइड, तो माइनस का हो गया। देन फिफ्टीन में से नाइन माइनस करें तो आपको मिल जाएगा three y is equal to minus six, then y is equal to minus six upon three, then y is equal to three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा six, then y is equal to minus two. और फाइनल आंसर लिखेंगे solution x comma y is equal to three comma minus two. Okay, clear है स्टूडेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number two, solve the following simultaneous equation. तो अब यहाँ पर दो इक्वेशन दिए गए, three a plus five b is equal twenty six, a plus five b is equal to twenty two. तो सब में पहले मैं इक्वेशन को, तो यहाँ पर हमने इक्वेशन लिख ली three a plus five b is equal twenty six and a plus five b is equal twenty two. अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फाइव बी यहाँ पर प्लस का है, नीचे वाले इक्वेशन में भी फाइव बी प्लस का है, तो इसका मतलब हम जो है सब्ट्रैक्शन करेंगे, तो हम सब्ट्रैक्ट करते हैं।
चलिए हम लिख दिए subtract equation two from equation one. तो अब सब्ट्रैक्ट करेंगे हम, तो इक्वेशन नंबर वन और टू लिखेंगे three a plus five b is equal to twenty six and a plus five b is equal to twenty two. अब यहाँ पर देखिए सब्ट्रैक्शन जब हम करते हैं तो साइंस यहाँ पर चेंज हो जाते हैं, ये माइनस साइन हो गई, ये प्लस फाइव बी है तो माइनस फाइव ए हो गया, प्लस टू ट्वेंटी टू है तो माइनस ट्वेंटी टू हो गया। अब आप क्या करेंगे देखिए स्टूडेंट्स, थ्री ए में से माइनस ए करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा टू ए, और ये फाइव बी प्लस का और फाइव बी माइनस का मतलब ये हो गया zero is equal to twenty six minus twenty two मतलब आपको मिल गया four. Then a is equal to what, four upon two, तो ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, देन ए का वैल्यू मिल गया आपको टू। ओके, यहाँ तक क्लियर है स्टूडेंट्स। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो हम क्या करेंगे कि जो ए का वैल्यू है किसी एक इक्वेशन के अंदर आप रख देंगे तो आपको बी का वैल्यू मालूम हो जाएगा। तो आप लिख सकते हैं put a is equal to two in equation one. ठीक है, इक्वेशन वन हम लिख लेंगे। इक्वेशन वन क्या है देखिए students, three a plus five b is equal to twenty six. तो अब ए की जगह आपको क्या रखना है, टू रखना है। तो मैं रखता हूँ three into two plus five b is equal to twenty six. तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा six plus five b is equal to twenty six. ठीक है, then five b is equal to what, twenty six, और इधर का सिक्स इधर आ गया left hand side right hand side, तो ये माइनस सिक्स हो गया। Then five b is equal to twenty six minus six मतलब twenty, then b is equal to twenty upon five, then b is equal to what, b is equal to four, five one ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। अब आपके पास सोल्यूशन हो गया। तो आप सोल्यूशन आप इस तरीके से लिखेंगे जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन के अंदर हमने सोल्यूशन लिए थे, solution x comma y is equal to, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं solution a comma b is, यहाँ पर ए का वैल्यू क्या है टू और बी का वैल्यू है फोर। इस तरीके से हमने क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू, ये आप सॉल्व कर ले सकते हैं, आप सॉल्व कर लेंगे घर पर। और क्वेश्चन नंबर थ्री भी इजी है, आप कर ले सकते हैं। जहाँ कहीं भी डिफ़िकल्टी है आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर के बाद जो है क्वेश्चन नंबर फाइव भी आप कर सकते हैं।
और सॉल्व एग्जांपल में मैंने आपको बताया। चलिए अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आप देखेंगे one by three x plus y is equal to ten by three और two x plus one by four y is equal to eleven by four. तो सब में पहले इन इक्वेशंस को मैं लिख लेता हूँ। चलिए हमने इक्वेशन लिख लिए हैं, इसको इक्वेशन नंबर वन और दूसरी वाली इक्वेशन को इक्वेशन नंबर टू दिया है। आप देखेंगे यहाँ पर डिनोमिनेटर में थ्री है और यहाँ पर भी डिनोमिनेटर में थ्री है, तो इस इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। और इक्वेशन नंबर टू में देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर में फोर है और यहाँ पर डिनोमिनेटर में फोर है, तो इसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो आप लिख सकते हैं multiply equation one by three and equation two by four. चलिए इस तरीके से हम इसको थ्री से और इसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो इक्वेशन नंबर वन को थ्री से मल्टीप्लाई करता हूँ मैं, तो ये हो जाएगा three into one by three x plus three y is equal to three into ten by three. तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री यहाँ पर जो है ये कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर बच जाएगा x plus three y is equal to three one ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर बचेगा टेन। अब इसको हम इक्वेशन नंबर थ्री नाम देंगे। अब इसी तरीके से अगली इक्वेशन यानी कि इक्वेशन नंबर टू अपने को फोर से मल्टीप्लाई करना है, तो हम इसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। Four into two x plus four into one by four y is equal to four into eleven by four. Okay, तो ये हो जाएगा फोर टू ज़ा एट एक्स प्लस फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, ये यहाँ पर बच जाएगा y is equal to four one ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, यहाँ से बच गया इलेवन। इसको हम देंगे इक्वेशन नंबर फोर। चलिए इस तरीके से हमने कि इक्वेशन नंबर थ्री और इक्वेशन नंबर फोर को एक साथ लिख लिया। अब यहाँ पर अपने को एलिमिनेट करना है, तो एलिमिनेट करने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो है प्लस थ्री वाई है, तो इस दूसरी इक्वेशन में y सिंगल है तो इसको भी हम थ्री वाई बनाएंगे, तो इस वजह से हम इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और आपको लिखना पड़ेगा मल्टीप्लाई इक्वेशन फोर बाय थ्री। चलिए इक्वेशन फोर को जब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर एक्स हो जाएगा प्लस थ्री वाई ज़ा थ्री हो जाएगा और थ्री एलेवन ज़ा थर्टी थ्री हो जाएगा। इसको हम इक्वेशन नंबर फाइव का नाम देंगे। चलिए अब इक्वेशन नंबर थ्री और इक्वेशन नंबर फाइव दोनों पर गौर कीजिए और आप देखेंगे कि यहाँ पर भी प्लस थ्री वाई है और नीचे भी प्लस थ्री वाई है, तो इनका हम सब्ट्रैक्शन करेंगे, यानी कि इक्वेशन नंबर थ्री में से इक्वेशन नंबर फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे।
चलिए अब सब्ट्रैक्ट करते हैं तो अब यहाँ पर सब्ट्रैक्शन जब करते हैं तो जो साइंस है वो चेंज हो जाते हैं। 24 प्लस का है तो माइनस का हो गया, थ्री वाई प्लस का है तो माइनस का हो गया और थर्टी थ्री प्लस का है तो माइनस का हो गया। अब आप क्या करेंगे, 24 में से x माइनस करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको मिलेगा 23x plus three y minus three y, ये कैंसिल हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा और टेन माइनस थर्टी थ्री यानी थर्टी थ्री में से आपको टेन माइनस करना है तो आपको मिलेगा माइनस ट्वेंटी थ्री। अब देखिए यहाँ पर माइनस साइन है, यहाँ पर माइनस साइन है तो आप इसको डायरेक्ट कैंसिल कर सकते हैं। Then x is equal to what, twenty three upon twenty three, then x is equal to what, one. इस तरीके से आपने x का वैल्यू फाइंड आउट फाइंड आउट कर दिया। अब हम y का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो आपको क्या करना है, x का वैल्यू किसी एक इक्वेशन के अंदर आप रखेंगे, इक्वेशन नंबर वन में रखेंगे, इक्वेशन नंबर टू में रखेंगे, थ्री में रखेंगे या फोर में रखेंगे। तो मैं इक्वेशन नंबर थ्री में x का वैल्यू रखता हूँ। चलिए हम लिखेंगे put x is equal to one equation number three और इक्वेशन नंबर थ्री है x plus three y is equal to ten. अब x का वैल्यू वन रखना है तो one plus three y is equal to ten हो जाएगा student. Then three y is equal to what, ten और ये वन इधर आ जाएगा तो ये माइनस का हो जाएगा। Then three y is equal to what, three y is equal to हो जाएगा टेन माइनस वन मतलब nine. Then y is equal to what, nine upon three, then y is equal to three. तो y का वैल्यू थ्री मिल गया और x का वैल्यू वन मिल गया। तो आप यहाँ पर लिखेंगे solution of given simultaneous equation is x is equal to one and y is equal to three. Okay, यहाँ पर आप फाइनल आंसर लिखना मत भूलिए। चलिए नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ हम, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, that is question number seven. अब यहाँ पर स्टूडेंट गौर कीजिए कि जो क्वेश्चन नंबर सेवन है ninety nine x plus one nought one y is equal to four ninety nine और one nought one x plus ninety nine y is equal to five nought one, ये एक special type of simultaneous equation है। अब इसको स्पेशल टाइप इस वजह से कह रहा हूँ कि जो x का कोफिशिएंट है नाइन्टी नाइन वो दूसरी इक्वेशन में y का कोफिशिएंट है और पहली इक्वेशन में जो y का कोफिशिएंट वन नॉट वन है वो दूसरी इक्वेशन में x का कोफिशिएंट। तो ऐसी इक्वेशन को सॉल्व करने का मेथड मैं आपको सॉल्व एग्जांपल के अंदर बताया था, फिर भी हम यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे। इसका मेथड ये है कि एक मरतबा इसको ऐड करना है और एक मरतबा इसको सब्ट्रैक्ट करना है। तो सब में पहले हम इनको ऐड कर लें। चलिए हम इनको ऐड कर रहे हैं तो अब यहाँ पर इस तरीके से हम लिख लेंगे। अब ninety nine x plus one nought one y one nought one x sorry, then ये हो जाएगा टू हंड्रेड एक्स प्लस ये हो जाएगा two hundred y is equal to ये हो जाएगा वन थाउज़ेंड। ओके, अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि टू हंड्रेड एक्स है, टू हंड्रेड वाई है, वन थाउजेंड है, तो आप ये टू हंड्रेड, टू हंड्रेड और ये वन थाउजेंड को आप टू हंड्रेड से डिवाइड कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर इस तरीके से लिखेंगे divide both the sides by two hundred. ठीक है, टू हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो हम यहाँ पर डिवाइड कर लेते हैं, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ two hundred x upon two hundred plus two hundred y upon two hundred is equal to one thousand upon two hundred. Okay, तो ये टू हंड्रेड, टू हंड्रेड, ये वन ज़ा टू हंड्रेड, वन ज़ा टू हंड्रेड और ये हो जाएगा टू हंड्रेड, ये दो ज़ीरो कट गए, ये दो ज़ीरो कटे, यानी कि यहाँ पर मिल गया आपको फाइव। तो आपको इक्वेशन मिल जाएगी x plus y is equal to five. अब हम इसको इक्वेशन नंबर थ्री का नाम देते हैं। तो एक मरतबा हमने सब्ट्रैक्ट कर लिया, अब अब एक मरतबा, सॉरी, एक मरतबा हमने ऐड कर लिया, अब एक मरतबा हम इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे। चलिए तो हम सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो सब्ट्रैक्ट करने के लिए हम लिखेंगे subtract equation, subtract equation two from equation one. अब देखिए वन नॉट वन में से नाइन्टी नाइन, अब यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन चेंज हो जाते हैं। एक बात याद रखिए स्टूडेंट, तो जो प्लस है वो माइनस हो जाता है, जो माइनस है वो प्लस हो जाता है। तो यहाँ पे पूरे प्लस साइन थे तो पूरे माइनस हो गए। वन नॉट वन एक्स में से नाइन्टी नाइन अगर आप माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा माइनस टू एक्स, और यहाँ पर देखिए वन नॉट वन में से नाइन्टी नाइन आपने माइनस किया तो आपको मिलेगा plus two y is equal to five nought one में से फोर नाइन्टी नाइन आप माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा माइनस टू। ठीक है, अब यहाँ पर आप लिखेंगे divide both the side by two. जब दो से डिवाइड करेंगे तो आपको ये मिलेगा, डायरेक्ट मैं लिख रहा हूँ minus x plus y is equal to minus one. अब हम इसको दे देंगे इक्वेशन नंबर फोर। ओके, अब इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर फोर को आप देखिए। इक्वेशन नंबर वन है x plus y is equal to five और इक्वेशन नंबर फोर है minus x plus y is equal to minus one. तो अब आपको डिसाइड करना है कि यहाँ पर ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो जब आप गौर करेंगे तो यहाँ पर प्लस एक्स है और यहाँ पर इक्वेशन नंबर फोर में माइनस एक्स है, तो इनका हम एडिशन करेंगे। एडिशन करने के लिए हम लिखेंगे adding equation number three and equation number four, ये लिखेंगे और इन दोनों का एडिशन करेंगे। तो अब यहाँ पर देख रहे हैं प्लस एक्स माइनस एक्स ये बन जाएगा ज़ीरो और ये वाई प्लस वाई ये हो जाएगा टू वाई और फाइव माइनस वन ये हो जाएगा four. Then y is equal to what, four upon two, then y is equal to what, two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। तो इस तरीके से जो है आपको y का वैल्यू मिल गया है। अब हम यहाँ पर x का वैल्यू मालूम करेंगे।
अब x का वैल्यू जब मालूम करना है तो x के वैल्यू को हम, y के वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर थ्री में या इक्वेशन नंबर फोर में रखेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, y के वैल्यू इक्वेशन नंबर थ्री में रखता हूँ। तो हम लिखेंगे put y is equal to two in equation three, ठीक है। इक्वेशन नंबर थ्री में लिखता हूँ x plus y is equal to five, then x plus y की जगह आपको क्या रखना है, टू रखना है, is equal to five, then x is equal to what, five minus two, then x is equal to five में से टू माइनस करें तो मिल गया थ्री। अब आपको जो है y का वैल्यू भी मिल गया है और आपको x का भी वैल्यू मिल गया है। अब आप फाइनल आंसर लिख सकते हैं, सोल्यूशन, आप ऐसा लिख सकते हैं, solution x comma y is, x का वैल्यू है three comma two. Hope you have understood the solution. अब देखिए स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर एट भी बिल्कुल क्वेश्चन नंबर सेवन की तरह है और this is the last question of this exercise. अब इसमें बीच में के हम बहुत सारे क्वेश्चन छोड़ दिए हैं, वो इस वजह से छोड़ दिए हैं कि उनका जो प्रोसीजर है सेम है जैसे कि मैंने पहला क्वेश्चन बताया और इससे पहले की वीडियो में हमने सॉल्व एग्जांपल लिए। तो आप एक काम ये करना है कि आपको ये क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करना है। जहाँ कहीं भी आपको डिफ़िकल्टी है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं और मैं उसका जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। तो thank you for watching our videos.